नमस्कार मैं हूँ अकांग्शा पांडी और आप देख रहे हैं आई BC24 शाम के 7 बज रहे हैं और वक्त हो गया है मध्यप्रदेश के नमबर वन बुलिटन मध्यप्रदेश में आज किया हुआ का इस एक बुलिटन में हम आपको मध्यप्रदेश के हर एक खबर का पूरा अपडेट देते हैं और शुरुवात करते हैं 7 बजे की 7 बड़ी खबरों के साथ तो आज की सबसे बड़ी खबर आपको बताएंगे मिनी मुंबई यानी की इन दौर में महापाप कैसे हुआ है इसका पूरा अपडेट आप तक पहुचाएंगे इसके साथ ही शातिर हसीना के ट्राप से बचकर कहाँ पर हनी ट्राप गैंग का भंडा फोर्ड हुआ है और इसके साथ ही आपको बताएंगे कि कहाँ पर पहले इश्क क्या गया शादी का बादा किया गया और फिर दुशकर मिक्या गया रफ्तार कैसे आज काल बनका मद्रप्रदेश की सड़कों पर घूमती नजर आई इसका भी अपडेट आपको देंगे और कैसे चलती ट्रेन से एक पत्रकार का हत्यारा फरार हुआ है इसका भी खुलासा होगा और मद्यप्रदेश के पहले ड्रोन पाइलिट से आपको मिलाएंगे और किस तरह से प्रभू को नमन करने के लिए डॉक्टर मुहन यादव कहां पहुचे है ये भी बताएंगे और शुरात करते हैं दोर से जोहां एक हैरान करने वाला मामला सामने आया है यहां एक शादी शुदा महिला ने अपने पती के दोस्त पर दुशकर्म का आरोप लगाया है पिडिता के अनुसार आरोपी ने दुद्मोहे बच्च्चे को जान से मानने की धमकी देकर वारदात क को अंजान दिया इसके साथ ही आरोपी ने पीडिता परिधर में परिवर्तन का भी दबाव बनाया देखिए रिपोर्ट आर्थिक राज़ानी इंदौर हुआ शर्मसार शादी शुदा महिला से दुशकर्म का लगा आरोप पती का दोस्त ही बना दरिंदा दूध मुहें बच्चे की हत्या करने की दी धमकी पीडिता ने सुनाई दर्धनाक कहानी इंदौर में एक शादी शुदा महिला से उसके दूध मुहें बच्चे की हत्या की धमकी देकर दुशकर्म करने का मामला सामने आया है आरोपी का नाम काशान है, जो पीडिता के पती का ही दोस्त है। पीडिता ने आरोप लगाया है कि काशान ने अक्टूबर दुहजार थेईस में मौडलिंग के किसी प्रोजेक्ट के सिलसले में उसे किसी से मिलने के लिए पुषप नगर सिद घर पर बुलाया था। जब पीडिता अपने दो साल के बेटे के साथ आरोपी के कहने पर उससे मिलने पहुँची तो उसने देखा कि उस घर में कोई नहीं था। बस इसी बात का फाइदा उठा कर आरोपी काशान ने गेट बंद कर दिया। पीडिता ने आगे बताया कि काशान ने उसके दूद मुहे बेटे के गले पर चाकू रखकर उसे जान से मारने की धमकी दी और दुशकर्म किया। इस दौरान आरोपी ने पीडिता के निजी वीडियो भी अपने मुबाइल में कैद कर लिये और उन्हें वाइरल करने की धमकी देने लगा। और उसके बाद से लगा तार ब्लैकमेल कर पैसे वसूलते रहा। यही नहीं पीडित महिला ने पुलिस को ये भी बताया कि आरोपी लगा तार उसे पती से अलग होकर धर्म परिवर्तन का दबाव बना रहा था। इसके बाद पीडिता ने परिशान होकर अपने पती को इस बात की जानकारी दी और साथ ही हिंदुबादी नेता मान सिंग राजावत को आप बीती सुनाई। मामला थाने पहुचा तो पुलिस ने F.I.R. दर्सकर आरोपी को गिरफतार कर लिया है। अंशल मुकाती आईबी सी 24 इंदौर तो आर्थिक राजधाने इंदौर फिर से शर्मिसार हुई है। और उसके बाद इस पुरे मामले का खुलासा हुआ है। आरोपी को गिरफतार कर लिया गया है। इदर मद्रदेश में एक बार फिर हानी ट्राप गिरों का भंडा फोड हुआ है। गैंग की दो शातिर महिलाएं छतरपूर से दरसल गिरफतार की गई है। पिरत युवक की शुकायत पर मामला दर्ज हुआ है, कारवाई जारी है। देखे रिपोर्ट। इन दो नकापोश महिलाओं को देखे। रिजित किया और जब वहाँ पहुचा तो उससे पैसे की डिमांड गी और कुछ पैसे और मुबाईल ले भी लिया। और वर्तमान में दो महिला हैं जो इस ब्लैक मेलिंग में सनलिप्ट थी। उनको अरेस्ट किया है तीसरे आरूपी की गिरफ्तारी विशिगरी होगी हमारी टीम प्रयास कर लही है। दरसल 15 माई को एक युवक ने नौगाओ थाने में शुकायद दर्ज कराई थी। शुकायद में युवक ने बताया कि 22 वर्षी पूजा बुंदेला से उसकी फून पर बात होती थी। 15 माई को पूजा ने उसे मिलने के लिए घर बुलाया जहां आदतन अपरादी हुपेंद्र सिंग समेट दो अन्ने लोग बैठे हुए थी। कमरे में घुसते ही सभी ने मिलकर अमित को बंधक बनाकर 2 लाख रुपे के मांग की और पैसे ना देने पर जान से मारने की धमकी भी दी। पिरित ने जैसे तैसे समझाईश देकर उन्हें 8,000 रुपे और अपना मुबाइल देकर वहां से निकल कर थाने में शुकायत की। शुकायत के बाद पुलिस ने दो महिलाओं को गिरफतार किया है अन्य आरूपियों की तलास चारी है। और इधर गॉलियर में दोस्ती और इश्क की आड में युफ्ती से रेप का मामला सामने आया है। प्रेमी ने प्रेमिका के आबरू लूटी उसका वीडियो बनाया उसे वायल करने की धमकी दी। पिडित युफ्ती ने पुलिस थाने में शकाय दर्ज कराई है जिसके अधार पर पुलिस ने आरूपि के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। प्रेमी उसके साथ दे कर उसके साथ अवेश्त संवन मनाय और इसके साथ दोसकरम किया। और सीख री आरूपि को दरप्ता किया। और अब आपको मद्रप्रदेश में हुए सराखाथ्सू की कुछ तस्वीरे दिखाते हैं पहली तस्वीर जबलपुर की है जहां पर जबलपुर नाकपुर हाईवे में एक सराखाथ्सा हो गया अन्यंत्रित होकर के बाइक सवार के उपर ट्रक पलड़ गया विद्युत अध्या जाने का मौका मिला माता सर्यू के किनारे अयोध्या धाम में सुप्रिम कोट के इंड़नाई के बाद यस्वी प्रधान मंद्री ने और राम जन्मु मिन्यास ने जो अध्भुत अउसर दिया भगवान अपने धाम में मुस्करा रहे यह 500 साल का संगर से हमारे मद् मंद्य लगबग 2000 साल पेले 84 काले कसोटी के खंवे वाला मंदिर जो काल के प्रवाम 500 साल पेले आकरांताओं ने तोड़ा था आज पुना भगवान का मंदिर देख करके और भगवान के धाम में वो बाल सुरुप की प्रतिना देख कैसा लगता है कि देखते ही रो देखते के लिए भी गया था लेकिन मानि रुक नंदन सरमा जी हमारे पूर राजसवा सदस्य भाजपा के वरिष्ट ने था बहुत सार दाईतु का निरवन किया इस वबसर पर हमारे नारेंड केसरी जी आप भी सांसदर है राजसवा सदसर है आप उनके साथ ओम मानियों महता जी उद्धोदाजी महताजी के लड़के हम उनका बड़ा अपना मनिरमेश सरमा जी वरिष्ट पत्रकार हम सबने भगवान के धाम अगर जाओ तो साथ में यात्रा गानंद रहता है और मैं और सोभा की साली हूं कि सभी वरिष्टों के साथ भगवान का मोका मिला है पुढ़न कि परमात्मा मोका दे जैए स्री राम जैसे कर्शन यूपी की जौनपूर में पत्रकार आशुतो श्रिवास्तव की हत्याखा आरोपी मोस्ट वॉंटेड जमीर उद्दीन कुरेशी यूपी पुलिस के हिरासप से फरार हो गया जमीर उद्दीन मंद्रदेश के खंडवा में पुलिस कर्मियों को धक्का देकर खंडवा स्टेशन पर चलती ट्रेन से कूद गया पुलिस कर्मियों को चक्मा देने के लिए उसने बातरूम जाने का बहाना बनाया था स्थानी रेलवे पुलिस और यूपी पुलिस आरोपी कुरेशी की तलाश कर रही है स्टेशन के आसपास की CCTV फुटेज खंगा ले जा रहे है बताया जा रहा है कि जमीरुद्दीन कुरेशी को महराश्ट पुलिस के सहयोग से गिरफतार किया गया था उसके गिरफतारी मुंबई के भिवंडी से हुई थी जानपुर से पुलिस टीम जमुरुद्दीन को ट्रांजिट रिमान पर लेने के लिए मुंबई गई थी यहां से गोरकपुर वीकली ट्रेन में बठा कर उसे जानपुर ले जा रहे थे इसी बीच खन्वा स्टेशन पर देर रात करीब दो से तीन बजे के दर मिया वो ट्रेन से कूद कर फरार हो गया गेट से कूद के भाग गया चर्टी टेन में आउटर पे सीची टीवी फ्यू देखे नहीं देखा पर वो इधर आय लिखे थे में आवे जन दिया तो उस पर अपन ने मुकतमा कायम किया है अपरात क्रमांग एक सुबारा अभलिक चोवीस तारा दूसों चोवीस आईपी से फरसी दस्तावेशों के अधार पर करोडों की जमीन खुर्दबुर्द करने के मामले में आईबी सिर्फ़नीफोर की खबर का बड़ा असर हुआ है योडवलू ने छिनवाडा एवेंजिलिजिकल लूथरन चर्ज के ततकालीन बिशप इमानुवल पंचु समेट छे लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया है इसमें गवर्निंग बॉडी सदस अनिल मैथ्यूज, आर्च जिकन बिशप अनिल माटिन, सच्चिफ नितिन सहाई, कमल कांतिराथी और चर्ज के हैट रेजरार अशोक चौक से शामिल है इनके खिलाब धोका दर्डी, अमानत में खयानत, अपरादिक शडियंत्र और फर्जी दस्तावेज बनाने सहिर, कई धाराओं के तहट के इस तरज हुआ है सभी छे लोगों पर आरोप है कि उन्होंने मिलकर जबलपूर फर्म एवं सुसाइटी की इजासत के बिना करोडों रुपे की जमीन बेच कर साशन को करीब एक करोड ग्यारा लाख रुपे का चूरा लगाया है वर्तमान में हेटर इजरार के पद पर बने अशुक चौक से अपने साथियों के साथ चर्च के सामने की जमीन को बेचने का प्रयास कर रहे हैं इस जमीन पर बड़ा शौपिंग मॉल बनाने की योशना है इसे करोडों की राशी गवन करने की तैयारी अशुक चौक से ने की है अशुक चौक से ने एक फर्म भी बनाई है और उसमें ये पार्टनर बताए जा रहे हैं मामले में भी EOW ने मामला दर्ज कर लिया है जाच चुरू कर दी गई है मत्यप्रदेश सरकार के मंत्री दूसरे राजियों में चुनाव प्रचार करेंगे चुनाव प्रचार करने के लिए राज़स सरकार की मंत्री कृष्णागाउर दिली में पहुंचने वाली है और आईबी 74 से चर्चा में कृष्णा गौर ने बताया कि जल्द ही वो दिल्ली जाएंगी पार्टी के लिए प्रचार करेंगे और इस दोरान उन्होंने गोविंद पुरा विधानसबा के शेत्र के मददाताओं का आभार भी चताया और इसलिए हमारी जिम्मेदारी अब उन प्रदेशों के लिए दी जा रही है बहुत जल्द अदिल्ली में मैं पहुंचूंगी मददान का प्रतिशत भी अगर हम देखा जाए तो जिन महिलाओं ने वोट किया है उन्होंने भारती जनताबाटी को वोट किया है प्रदान मंत प्रदेश की सीम डॉक्टर मोहन यादव ने स्वाती मालिवाल के मामले में दिल्ली की सीम अर्विंद केजlass रिवाल और आम आदमी पार्टी को जम कर घेडा अजादी की बाद पहली बार ऐसा हो रहा है कि किसी सीम को प्रकरण में जेल जाना पड़े और वो पद्भी नार करना चाहिए वहीं मामले में बीजेपी और कॉंग्रेस के भी जुबानी जंग चीड़ी हुई है उनके घर मार पीड हो जार वो कुश नहीं करें आई एसी चारी बातों को ले करके मुझे तो बड़ी निराशा हुई उनके अपने व्यक्तिकों को ले करके आप पार्टी को जंदा माफ नहीं कहेगे ना कोई इनके पतादिकारे को माफ करेगी मैं समझता हूँ आम आपमी पार्टी का मामला है वो अंदर का मामला वो शुल्झा लेंगे वो जो जाना भी चाहिए भारती अंता पार्टी की बात है तो इस पर तो सवाल उठा रही है लेकिन हमारी पहलवान बेटियां जब नियाय मांगनी थी क्या मणीपुर देश से बाहर का हिस्सा है मणीपुर में अस्पच जिस तरह से वहरों की लूटी की उस पर वाज़ा पारे क्या माननी प्रधान मंत्री तक ने एक सब्द नहीं बोला एवेंचलिकल लूथरन चर्च के फरजीवाडे मामले में IBC 24 की खबर का असर हुआ है EOW ने चारिटी के चोरो याने की एवेंचलिकल लूथरन चर्च के भ्रष पताधिकारियों के खिलाफ FIR दर्ज कर ली है EOW जबलपो डिवीजन ने फरियादी सरेल लॉरेंस की शुकायत पर प्रक्रण दर्ज किया है दो साल पहले EOW में शुकायत की गई थी लेकिन पुलिस की लापरवाही की चलते दो साल तक FIR नहीं हुई जिसको लेकर फरियादी सरेल लॉरेंस ने IBZ24 का आभार जटाया जो चर्च की जमीने थी जो की लीस पर मिली हुई जमीने थी लाखों की जमीनों को कडोडों की जमीनों को इन्होंने कोडियों के भाव बेचने का काम किया और बेचा तो बेचा वो पैसे भी जो थे वो चर्च के अकाउंट में नहीं आने पाए चेरिटेबिल संस्ता होने के नाते लीस की जमीनों को नहीं बेचा जा सकता अगरिम कारवाई करते हुए ये डवलू जो कल्प्रेट्स है उनको बिहाइंट आपार रखने का काम करेगा मैं आई बीसी ट्वेंटीफोर को घर्दस धन्यवाद देना चाहता हूँ स्टेट जीस्टी की टीम ने मुरैना की दो फ़ं गॉलियर की एक फ़ं के मुख विफसाइक स्थल और घरों पर चापे मार कारवाई की एंटी एविजिन टीम के करीब 300 अधिकारियों ने मुरैना की बियार ओयल मिल बियार आग्रो के बानमोर स्थित फैक्टरी जीवाजी गंसित ऑफिस और संचारक सुरेश शिंद्र जिंदल के टीयार पुरम निवास पच्छा पेमार कारवाई की जाच में स्टेट जीस्टी की टीम को तेल वेबसाइट से जुड़े टैक्स के कागज़ों में गरवड़ी मिली जाच अधिकारी टैक्स और हवाला से जुड़े कागज़ाद खंगाल रहे हैं इस कारवाई के बाद जिले के वेपारियों में हड कंप मचा हुआ है और इसे लोग सबाचराओं से भी जोड़ कर देखा जा रहा है गौलियर के एंटी इविजन वीरो की टीम के दोरा हमारे जॉइंट कमिस्नर दूमसिंद चौन साब के मांगदर्शन में एक कारवाई की जा रही है जिसमें दो मुरेना की फर्मे हैं और एक गौलियर की फर्में टोटल तीन फर्म पे कारवाई अभी जा रही है प्रारम की गई है और मुरेना की फर्मे है वो वी आर ओल और एग्डरो दो फर्मों पे जाचकी कारवाई की जा रही है आधुनिक और उन्नत खेती के लिए MP सरकार युवाओं को प्रसिक्षित कर रही है जबलपूर जबलपूर के पारटन के रहने वाले है वो पतिस दन की ट्रेणिक के बाद जबलपूर जिले के पहले ड्रॉन पालेट बने है प्रसिक्षन प्राप्त कर लोटे निलेश पतेलने क्रिशी वभाग के अधिकारियों के मौजूदगी में उड़ना के एक किसान के खेत में ड्रोन से दवाका छड़काओ भी किया किसान भाई इस चीच को समझें इसमें नेनो पार्टिकल्स होते हैं बहुत चोटे चोटे पार्टिकल्स में हमारे जो पौधे हैं उनको खाद मिल रहे हैं यूरिया और डीएपी तो किसान भाई इस चीच को समझें कि जब यह बहुत चोटे चोटे पार्टिकल्स में पत्ति के लिए आजी कर्नि के लिए हमें कंपनी ने एक जट अबू रखेशर land ुद इंता गयाए कि साथ पीजगरी भाष्वा का नंबर वन बुलेटिन हमर्बानी हमर्गोड श्रमन तंबोली के साथ नमस्कार